जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education with Mohan में। मैं मोहन आप सभी का स्वागत करता हूं। और आइए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 40-50% के मुद्दे को लेकर। भाई देखिए, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लगातार प्रयास कर रहे थे वर्तमान शिवराज सरकार से, परंतु शिवराज सरकार ने तो कोई भी आश्वासन नहीं दिया और ना ही हमारी कोई बात सुनी। परंतु वहीं पर विपक्षी पार्टी जो कि kamalnath जी की सरकार है, उसने हमें कई आश्वासन दिए हैं जिससे कि हमारा जो मुद्दा है वो पूरा करने का वादा किया गया है। तो देखिए, कई दिनों से जो है लगातार भाई बहन जो वो लगे हुए थे और इसी मुद्दे को लेकर काफ़ी ज़्यादा आंदोलन भी किए, परंतु वर्तमान सरकार ने तो कुछ नहीं किया। मगर kamalnath जी ने जैसा कि अभी कुछ दिन पहले ही क्या हुई थी, एक महापंचायत का आयोजन किया गया था। कहाँ पर? इंदौर में। तो इंदौर में सभी वर्ग के, चाहे वर्ग 1 हो, चाहे वर्ग 2 हो, चाहे वर्ग 3 हो, सभी के जो स्टूडेंट थे वो कहाँ पहुँचे थे? इंदौर में पहुँचे थे। और जैसे 51,000 मांग को लेकर और वर्ग 1 की जो पोस्ट थी उनको बढ़ाने के लिए, चाहे नोटिफिकेशन वर्ग 2 हो, सबको लेकर जो है kamalnath जी के वहाँ पहुँचे थे और उन्होंने सुना भी और युवाओं के पास पहुँचे भी और उन्होंने आश्वासन भी दिया कि आप सभी की जो मांग है वो पूरी होगी, परंतु कब होगी? जब कांग्रेस की सरकार बनेगी। तो कांग्रेस की सरकार बनते ही जो है वो आपका काम हो सकता है, ऐसा आश्वासन हमें श्री kamalnath जी ने दिया था। अब बात आती है कि अभी क्या हो रहा है। तो देखिए, अभी जो है भाई बहन लगे हैं, एक ग्रुप है उसमें मैं भी ऐड हूँ, जिसमें कि पंडोलकर सर और रवि बेलदार दो लीडर हैं। तो उसमें क्या हो रहा है, वो लगातार जो है चाहे सीएम shivrajsinghchouhan हो चाहे kamalnath हो, उनके पास लगातार जो है वो दौरे कर रहे हैं। तो लगातार क्या, लगातार दौरे कर रहे हैं, जिससे कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है और इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। क्योंकि मुद्दा यदि आपका चलता रहेगा तो क्या सरकार को पता रहेगा कि मुद्दा है लेटेस्ट में, ठीक है। यदि कोई चीज़ है तो उसे लेटेस्ट में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप सभी भाई बहन जो भी हैं उनका साथ देंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि वचन पत्र में जो है वो सम्मिलित करने की बात की जा रही है। तो वचन पत्र क्या है, तो आप सभी लोग जानते हैं कि kamalnath जी ने पहले भी जो है 11 वचन जो है राज्यवासियों या देशवासियों को, देश में तो नहीं परंतु राज्य में यदि पार्टी रहेगी तो राज्य वाले यानी मध्य प्रदेश वालों को 11 वचन दिए हैं, जिसमें कि बहुत से सारी आपने देखा होगा योजना है, जिसमें 1500 रुपये बहनों को मिलेंगे, 500 रुपये में टंकी मिलेगी, कर्जा माफ़ होगा और भी अन्य बातें जो है उस 11 वचन पत्र में सम्मिलित की गई हैं। तो ऐसे में यदि एक और बार जो है kamalnath वचन पत्र प्रस्तुत करेंगे, ऐसे में यदि हमारी मांग यानी कि 40 और 50% की मांग यदि वचन पत्र में सम्मिलित हो जाती है तो आप समझिए कि 90% काम जो है हमारा हो गया। तो वचन पत्र में सम्मिलित करने के लिए जो है आप सभी लोग जानते हैं कि लगातार लगे हुए हैं सर, तो आप भी उनका साथ दीजिए। और यदि वचन पत्र में हमारी मांग हो गई पूरी तो समझ लीजिए काम हो गया। और ये कोई बड़ी बात नहीं है 40-50% करना, ठीक है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। केवल पात्रता परीक्षा में यदि 40-50% हो जाएगा तो इसमें केवल मौका जो है उनको मिल जाएगा जिसके 40-50% आए हुए हैं, ठीक है। जो भी कैटेगरी है उसके हिसाब से जैसा 40-50% यदि उनके आए हैं तो वो केवल पेपर देने के योग्य होंगे, कोई चयन परीक्षा में ये नहीं मांगा जा रहा है। तो इतनी सी मांग को लेकर जो है काफ़ी लंबे समय से प्रयास किया जा रहा है, परंतु वर्तमान सरकार ने कोई भी आश्वासन या कुछ भी ऐसा नहीं किया। आंदोलन भी किए, ज्ञापन भी दिया, परंतु कुछ भी नहीं हुआ। तो ऐसे में एक उम्मीद जो है वो उभर कर आई है। तो इस उम्मीद पर आप सभी लोगों का भी कर्तव्य है कि आप लोग जो है इसको क्या करें, बढ़ चढ़कर इसमें अपना योगदान दें, ठीक है। जो भी सर लोग बोल रहे हैं तो आप कीजिए, और भी जो भी होगा तो वो आप सभी के लिए पॉजिटिव करने वाला ही होगा। तो आप सभी लोग जो है समझ गए हैं कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है। जो भी है आप सभी लोगों के हाथ में है। और यदि हो सकता है कि kamalnath जी के अभी मिलने का चल रहा है तो हो सकता है मिलना हो जाए। देखिए आचार संहिता लगी है, आचार संहिता इसलिए लगी है कि कोई आंदोलन वगैरह विदाउट परमिशन ना हो। यदि परमिशन है तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। और देखिए भीड़ तो होगी, भीड़ अभी नवरात्रि आएगी तो भीड़ कितनी होगी, तो भीड़ तो होगी भैया, त्यौहार वगैरह सब मनाए जाएंगे। और यदि आप शांतिपूर्वक किसी से मिलने जाते हैं तो इसमें मिलने में कोई भी दो राय नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल मिल सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है कि आप लोग मिल नहीं सकते हैं, ठीक है। तो यदि कोई मिलने का ऐसा हो तो आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए, जिससे कि आपकी हमारी मांग जो है वो पूरी हो सके। चलिए बस इतना ही बोलना था, अभी के लिए इतना ही। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।